कई बार खोजकर्ताओं या वैज्ञानिकों के हाथ कुछ ऐसा लगता है जिसे देखकर पूरी दुनिया हैरान हो जाती है। हाल ही में भूमध्य सागर में भी वैज्ञानिकों को कुछ ऐसा ही मिला है, जिसके बारे में सुनकर हर कोई हैरान हो रहा है। दरअसल यहाँ वैज्ञानिकों ने एक छिपे हुए महाद्वीप की खोज की है, जिसका नाम ग्रेटर एड्रिया है। इस दौरान वैज्ञानिकों ने ये भी साफ किया कि ये अटलांटिक का खोया हुआ शहर नहीं है। सामने आ रही जानकारी के मुताबिक पिछले महीने रिसर्च जर्नल में छपी एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि ग्रीनलैंड के आकार का ये महाद्वीप करीब 14 करोड़ साल पहले भूमध्य सागर में डूब गया था। उट्रेक्ट विश्वविद्यालय में वैश्विक टेक्टोनिक्स और पैलियोजियोग्राफी के प्रोफेसर डेव वान हिंसनबर्गेन ने बताया कि बड़ी संख्या में पर्यटक ग्रेटर एड्रिया के खोए हुए महाद्वीप पर हर साल छुट्टियां मनाने आते हैं, लेकिन उन्हें इस बात का पता ही नहीं है। प्रोफेसर डेव ने बताया कि जांच के दौरान ये पाया गया कि ग्रेटर एड्रिया की अधिकांश पर्वत श्रृंखलाएं एकल महाद्वीप से उत्पन्न हुई थी और ये पर्वत श्रृंखलाएं 20 करोड़ साल पहले उत्तर अफ्रीका से अलग हुई थी। इस महाद्वीप पर एकमात्र बचा हुआ भाग एक पट्टी है जो इटली के ट्यूरिन शहर से होते हुए एड्रियाटिक सागर तक जाती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.